कभी प्यासे को पान पिलाया नहीं बाद अम्रित पिलाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अम्रित पिलाने से क्या फाइदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद आसु वाहाने से क्या फायदा मैं तो मंदिर गया पूजा आरती की पूजा करते हुए ये खयाला गया मैं तो मंदिर गया पूजा आरती की पूजा करते हुए ये खयाला गया कभी माँ पाप की सिवा की ही नहीं सिर्फ पूजा के करने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अम्रित पिलाने से क्या फायदा मैं तो सत्य संग गया गुरु माणी सुनी गुरु वाणी पिलायदा मैं तो सत्य संग गया गुरु वाणी सुनी गुरु वाणी को सुन कर खयाला गया जन्म मानव कले के दया ना करे फिर मानव कहलाने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अम्रित पिलाने से क्या फायदा मैंने दान किया मैंने जप तप किया दान करते हुए ये खयाला गया मैंने दान किया मैंने जप तप किया दान करते हुए ये खयाला गया कभी भूखे को भोजन खिलाया नहीं दान लाखों का करने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अम्रित पिलाने से क्या फायदा गंगा नह ने हैरी द्वार काशी गया गंगा नह ने हैरी द्वार काशी गया गंगा नह ने हैरी द्वार काशी गया फिर गंगाना आने से क्या फायदा कभी प्यासे को पाने पिलाया नहीं बाद अम्रित पिलाने से क्या फायदा मैंने वेद पढ़े मैंने शास्त्र पढ़े शास्त्र पढ़ते हुए ये खयाल आ गया मैंने वेद पढ़े मैंने शास्त्र पढ़े शास्त्र पढ़ते हुए ये खयाल आ गया मैंने ग्यान किसी को बाटा नहीं फिर ग्यानी कहलाने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फायदा मात पिता के ही चरणों में चरोधाम हैं मात पिता के ही चरणों में चरोधाम हैं आजा आजा ये ही मुक्ति का धाम हैं पिता माता की सेवा के ही नहीं फिर तेरखों में जाने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फायदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद आसु बहाने से क्या फायदा कभी जासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फायदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं माद आसु वहाले से क्या खाइदा कभी चासे कपाली पिलाया नहीं माद आम इस पिराने से क्या खाइदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं माद आतु मामाने से क्या फाइदा तब क्या से कपा ही फिलाया नहीं माद राम रिख फिलाने से क्या फाइदा हा खाइदा हाइद माद आत्र, झाल टów , innate हाइद हाइद कर दो कर दो कर दो